Welcome to INEXT exam. आज है 5 सितंबर 2022 और 5 सितंबर 2022 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारी पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में नेशनल स्काई स्क्रैपर डे कब मनाया गया है? तो अभी 3 सितंबर को नेशनल स्काई स्क्रैपर डे मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब नेशनल स्काई स्क्रैपर डे यानी कि राष्ट्रीय गगनचुंबी इमारत दिवस, ये हर साल 3 सितंबर को मनाया जाता है। अच्छा, मनाया क्यों जाता है? तो एक अमेरिकी वास्तुकार थे लुई एच सुलिवन, इनकी जयंती होती है 3 सितंबर को, इसीलिए हर साल 3 सितंबर को नेशनल स्काई स्क्रैपर डे मनाया जाता है। अच्छा, अभी 2 सितंबर को विश्व नारियल दिवस मनाया गया था, वर्ल्ड कोकोनट डे, ये 2 सितंबर को मनाया गया। और अब ये सितंबर में दूसरा इंपॉर्टेंट डे मनाया गया है 3 सितंबर को राष्ट्रीय गगनचुंबी इमारत दिवस। तो इस क्वेश्चन से आपको इतनी जानकारी मिलती है। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सरकार एस्ट्रो पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए कहां देश का पहला नाइट स्काई अभ्यारण्य स्थापित करेगी? तो अभी सरकार एस्ट्रो पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए देश का पहला नाइट स्काई अभ्यारण्य लद्दाख में स्थापित करेगी। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। अच्छा, लद्दाख, तो लद्दाख अब एक यूनियन टेरिटरी है, तो लद्दाख के लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है? आर के माथुर। अभी 26वीं सिंधु दर्शन यात्रा लद्दाख के लेह में शुरू हुई थी। सांस्कृतिक विरासत को संरक्षित करने के लिए भारत के पहले सामुदायिक संग्रहालय का उद्घाटन अभी लेह में हुआ और भारत का पहला चलता फिरता सिनेमाघर यानी कि रोविंग सिनेमा हॉल लेह में स्थापित किया गया।
इतना आप लद्दाख से रिलेटेड याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सनराइजर्स हैदराबाद के मुख्य कोच के रूप में कैसे नियुक्त किया गया है? तो ब्रायन लारा को अभी सनराइजर हैदराबाद के मुख्य कोच के रूप में अपॉइंट किया गया। तो इस क्वेश्चन का बे ऑप्शन सही है। आपको पता है वेस्ट इंडीज के दिग्गज खिलाड़ी हैं ब्रायन लारा, इनको अभी सनराइजर हैदराबाद का मुख्य कोच अपॉइंट किया गया है। अच्छा, क्रिकेट की बात है तो अभी क्रिकेट के तीनों फॉर्मेट में 100-100 मैच खेलने वाले पहले खिलाड़ी बने हैं विराट कोहली, और अभी टी ट्वेंटी क्रिकेट में सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले भारतीय खिलाड़ी बने हैं रोहित शर्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में ए I F F के नए महासचिव कौन नियुक्त हुए हैं? तो अभी साजी प्रभाकरन ए I F F यानी कि ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन के नए महासचिव अपॉइंट हुए। तो इस क्वेश्चन का बे ऑप्शन सही है। मैंने आपको कल ही बताया है ए I F F के नए अध्यक्ष बने हैं कल्याण चौबे। अच्छा, ए I F F इसकी स्थापना कब हुई? 1937 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? कल्याण चौबे। अच्छा, अभी नागेश सिंह को थाईलैंड में भारत का राजदूत नियुक्त किया गया। विक्रम दोराई स्वामी, इनको यूके में भारत का उच्चायुक्त अपॉइंट किया गया है। एक है प्रणय कुमार वर्मा, प्रणय कुमार वर्मा को बांग्लादेश में भारत का उच्चायुक्त अपॉइंट किया गया। अभी क्रेडिट सुइस के नए सीएफओ बने हैं दीक्षित जोशी। एनआईआई के निदेशक के रूप में अभी देवाशीष मोहंती को नियुक्त किया गया है। सुरक्षा बल के महानिरीक्षक के रूप में प्रवीण छाबड़ा को नियुक्त किया गया। राजेश वर्मा को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू का सचिव नियुक्त किया गया है। और बजाज इलेक्ट्रिकल्स ने अनुज पोद्दार को एमडी एंड सीईओ के रूप में पदोन्नत किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सेबी ने साइबर सुरक्षा पर पैनल में सदस्यों की संख्या को बढ़ाकर कितनी कर दिया है? तो अभी सेबी का जो साइबर सुरक्षा पर पैनल था उसमें अभी तक चार सदस्य थे, अब इसको बढ़ाकर छह सदस्य कर दिया गया है। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। सेबी यानी कि security and exchange board of India, इसकी स्थापना कब हुई? 1992 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे चेयरमैन कौन है? माधवी पुरी बुच। कौन है? माधवी पुरी बुच। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आईआईएलएम यूनिवर्सिटी ने भारत में कहाँ पहला एनईपी 2020 अनुपालन लॉ स्कूल लॉन्च किया है? तो आईआईएलएम यानी कि institute of integrated learning university ने भारत में पहला एनईपी 2020 अनुपालन लॉ स्कूल ग्रेटर नोएडा में लॉन्च किया है। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। ये उत्तर प्रदेश सरकार और बार काउंसिल ऑफ इंडिया की परमिशन से लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने एनसीआर की तर्ज पर राज्य राजधानी क्षेत्र विकसित करने का निर्णय लिया है? तो जैसे एनसीआर है नेशनल कैपिटल रीजन, इसी तरह स्टेट कैपिटल रीजन डेवलप करने का निर्णय लिया है उत्तर प्रदेश सरकार ने। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब उत्तर प्रदेश में लखनऊ के आसपास स्टेट कैपिटल रीजन डेवलप किया जाएगा। अब उत्तर प्रदेश तो ये है मैप में उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश की कैपिटल क्या है? लखनऊ। और लखनऊ किस नदी के किनारे स्थित है? गोमती नदी के किनारे स्थित है। उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर हैं योगी आदित्यनाथ और उत्तर प्रदेश की गवर्नर कौन है? आनंदीबेन पटेल। अच्छा, उत्तर प्रदेश का राजकीय पशु है बारहसिंगा, राजकीय पक्षी है सारस या क्रौंच, राजकीय पुष्प है पलाश और राजकीय वृक्ष है अशोक का वृक्ष। भारत का पहला नाइट सफारी और जैव विविधता पार्क अभी लखनऊ में बनाया जाएगा। उत्तर प्रदेश सरकार ने अवैध शराब और नकली दवाओं के व्यापार के लिए एंटी नारकोटिक्स फोर्स का गठन किया है। अभी उत्तर प्रदेश सरकार ने पंचामृत योजना शुरू की और वाराणसी में अखिल भारतीय शिक्षा समागम का उद्घाटन किया गया। अच्छा, उत्तर प्रदेश में दुधवा नेशनल पार्क है, कतरनिया घाट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और पीलीभीत टाइगर रिजर्व है। इतना आप उत्तर प्रदेश के बारे में याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में तिरुवनंतपुरम में तेईसवीं दक्षिणी क्षेत्रीय परिषद की बैठक की अध्यक्षता किसने की है? तो अभी गृह मंत्री अमित शाह ने तिरुवनंतपुरम में तेईसवीं दक्षिणी क्षेत्रीय परिषद की बैठक की अध्यक्षता की। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे नेशनल लीगल सर्विसेज अथॉरिटी का एग्जीक्यूटिव चेयरमैन नियुक्त किया गया है? तो जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ को नेशनल लीगल सर्विसेज अथॉरिटी का एग्जीक्यूटिव चेयरमैन अपॉइंट किया गया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। ये हैं जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़, ये हमारे अगले चीफ जस्टिस बनेंगे, यानी कि पचास में चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बनेंगे। अभी उनचास में चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कौन बने हैं? Justice U U Lalit. Next question है, हाल ही में एना ब्रानविक को 2024 तक किस देश की प्रधानमंत्री नामित किया गया है? तो अभी सर्बिया की 2024 तक प्रधानमंत्री नामित की गई हैं एना ब्रानविक। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। आप इमेज में देखिए, ये हैं एना ब्रानविक और ये सर्बिया की पहली समलैंगिक प्रधानमंत्री हैं। अब इनको 2024 तक के लिए प्रधानमंत्री नामित किया गया है। अब सर्बिया, तो ये है मैप में सर्बिया। सर्बिया की कैपिटल क्या है? बेलग्रेड। सर्बिया की करेंसी क्या है? सर्बियन दिनार। और सर्बिया के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? अलेक्जेंडर वुसिक। कौन है? अलेक्जेंडर वुसिक। अच्छा, अभी माली की सेना ने कर्नल अब्दुलाए माइगा को अपना अंतरिम प्रधानमंत्री नियुक्त किया। विलियम रूटो ने केन्या के राष्ट्रपति का चुनाव जीता है।
James Marape Papua New Guinea के प्रधानमंत्री बने हैं। बजराम बेगज ने अल्बानिया के राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली है। अभी Sheikh Mohammed Sabah Al Salem Kuwait के नए प्रधानमंत्री बने और यायर लेपिड ये इजराइल के चौदहवें नंबर के प्रधानमंत्री बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में चौसठवें रेमन मैग्सेसे पुरस्कार 2022 से किस कंबोडियाई मनोचिकित्सक को सम्मानित किया गया? तो अभी चौसठ में रमन मैग्सेसे पुरस्कार चार लोगों को मिले हैं और चारों नाम मैंने यहाँ पे लिख दिए हैं, जिसमें से एक कंबोडियाई मनोचिकित्सक हैं सोथियारा छिम, इनको भी सम्मानित किया गया है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अच्छा, ये तो कंबोडिया के मनोचिकित्सक हैं जिनको रमन मैग्सेसे पुरस्कार मिला है। एक जापानी नेत्र रोग विशेषज्ञ हैं तदासी हातोरी, इनको भी रमन मैग्सेसे पुरस्कार मिला है। एक फिलीपींस के बाल रोग विशेषज्ञ हैं बर्नार्ड मैड्रिड, इनको भी रमन मैग्सेसे पुरस्कार मिला है। और एक फ्रांसीसी पर्यावरण कार्यकर्ता हैं, इनको भी रमन मैग्सेसे पुरस्कार मिला है। उनका नाम क्या है? गैरी बेंसिक। कौन है? गैरी बेंसिक। तो इनका नाम आप नोट कर लीजिए। इन चार लोगों को रमन मैग्सेसे पुरस्कार मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसानों के कल्याण के लिए रूरल बैकयार्ड पिगरी योजना को किस राज्य सरकार ने शुरू किया है? तो किसानों के कल्याण के लिए रूरल बैकयार्ड पिगरी योजना, इसको अभी मेघालय ने शुरू किया है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अच्छा, इस योजना का उद्देश्य क्या है? तो इस योजना का उद्देश्य यह सुनिश्चित करना है कि किसान विभिन्न पशुधन खेती गतिविधियों के माध्यम से एक स्थायी आजीविका अर्जित करने में सक्षम बन जाएं। अब मेघालय, तो ये है मैप में मेघालय। मेघालय की कैपिटल क्या है? शिलोंग। मेघालय के चीफ मिनिस्टर कौन है? कॉनराड संगमा। और मेघालय के गवर्नर कौन है? सत्यपाल मलिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में Indian banking in retrospects 75 years of independence नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो ये पुस्तक लिखी है आशुतोष रारावेकर ने। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। एक तो आपको बुक का नाम याद रखना है और इसके राइटर हैं आशुतोष रारावेकर, इनका नाम याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पवन कुमार बोर ठाकुर ने किस राज्य के मुख्य सचिव के रूप में कार्यभार संभाला है? तो पवन कुमार बोर ठाकुर, इन्होंने अभी असम के मुख्य सचिव के रूप में कार्यभार संभाला। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब असम, तो ये है मैप में असम। असम की कैपिटल क्या है? दिसपुर। असम के चीफ मिनिस्टर कौन है? हिमंता बिस्वा शर्मा। और असम के गवर्नर कौन है? जगदीश मुखी। अच्छा, अभी असम सरकार ने विद्यारथ स्कूल ऑन व्हील्स परियोजना शुरू की। पवन कुमार बोर ठाकुर ये अभी असम के मुख्य सचिव अपॉइंट हुए थे, अब इन्होंने मुख्य सचिव के रूप में शपथ ले ली है। अच्छा, अभी मुख्यमंत्री ने 1000 मॉडल आंगनवाड़ी केंद्रों का शुभारंभ किया।
दूसरा अंतर्राष्ट्रीय रेंजर पुरस्कार 2022 ओरंग नेशनल पार्क को मिला है। अच्छा, असम में कौन कौन से नेशनल पार्क हैं? काजीरंगा, मानस, ओरंग, नामेरी, डिब्रू सैखोवा, रायमोना और देहिंग पटकई नेशनल पार्क, ये असम के इंपोर्टेंट नेशनल पार्क हैं। अच्छा, असम के लोक नृत्य कौन कौन से फेमस हैं? बिहू, बगरुम्बा, भोरताल और झुमुर, ये असम के इंपोर्टेंट लोक नृत्य हैं। अच्छा, काजीरंगा नेशनल पार्क से क्वेश्चन बनता है कि ये किसके लिए फेमस है? तो ये एक सींग वाले गेंडे के लिए फेमस है। और काजीरंगा नेशनल पार्क पूरे देश में इकलौता ऐसा नेशनल पार्क है जो सैटेलाइट फोन से कनेक्ट हो चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एसबीआई ने फाइनेंस ईयर 2023 में भारत की आर्थिक वृद्धि दर का अनुमान कितना लगाया है? तो एसबीआई ने फाइनेंस ईयर 2023 में भारत की आर्थिक वृद्धि का अनुमान 6.8% रहने का लगाया। तो इस क्वेश्चन का सही ऑप्शन सही है। पहले एसबीआई ने 7.5% रहने का लगाया था, लेकिन अब इसे घटाकर 6.8% कर दिया है। अच्छा, कल ही मैंने आपको एसबीआई से रिलेटेड एक क्वेश्चन बताया था। एसबीआई ने कैशबैक क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया है, जिस पर आप ऑनलाइन शॉपिंग करने पर आपको 5% का कैशबैक मिलेगा। अच्छा, एसबीआई की स्थापना कब हुई? 1955 में। एसबीआई का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई में। और एसबीआई के प्रेजेंट टाइम पे चेयरमैन कौन है? दिनेश कुमार खारा। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में किस बैंक ने कैशबैक क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया, तो अभी मैंने आपको बताया है एसबीआई ने कैशबैक क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज़्यादा से ज़्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीज़ें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के शिक्षा विभाग ने एक गवर्नेंस पोर्टल समर्थ शुरू किया है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है, तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर Indresh आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज के इस वीडियो का टारगेट है चालीस हज़ार लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए।
आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। NEXT EXAM always with you. Thanks for watching.